गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं Nisha Michael आपकी हिंदी की अध्यापिका। आज आपको हिंदी प्रथम रचना प्रसून का पाठ तेरह, शीर्षक वाक्यांशों के लिए एक शब्द पढ़ाने जा रही हूँ। पाठ तेरह, वाक्यांशों के लिए एक शब्द। बच्चों, इस पाठ को शुरू करने से पहले आइए हम जान लेते हैं कि वाक्यांशों के लिए एक शब्द क्या होता है और इसका प्रयोग क्यों और कब किया जाता है। बच्चों, कुछ बातों को हम कई शब्दों में ना कहकर एक शब्द में कह देते हैं। उन्हें अनेक शब्दों अथवा वाक्यांश के लिए एक शब्द कहते हैं। इसका प्रयोग हम भाषा को सरल, सुंदर और संक्षिप्त छोटा बनाने के लिए करते हैं। क्या होते हैं बच्चों वाक्यांश के लिए एक शब्द? जब हम कई शब्दों के स्थान पर एक ही शब्द का प्रयोग करते हैं या बोलते या लिखते समय हम पूरे वाक्य ना बोलकर सिर्फ एक ही शब्द बोलते हैं, तो ऐसे शब्दों को वाक्यांशों के लिए एक शब्द कहते हैं। क्यों किया जाता है बच्चों इसका प्रयोग? इसका प्रयोग भाषा को सरल, सुंदर और संक्षिप्त छोटा बनाने के लिए करते हैं। इसके द्वारा क्या होता है? भाषा सुंदर हो जाती है, सरल हो जाती है और हम पूरे वाक्य ना बोलकर उसको एक शब्द में बोल देते हैं। तो ऐसे शब्दों को वाक्यांश के लिए एक शब्द कहते हैं या इसे अनेक शब्दों के लिए एक शब्द भी कहते हैं। बच्चों, इसको और अच्छे से समझने के लिए आइए हम कुछ उदाहरण देखते हैं, जिसके द्वारा आपको वाक्यांश के लिए एक शब्द और अच्छे से समझ में आ जाएगा। बच्चों, यहाँ आपको कुछ चित्र दिए गए हैं। आपको उन चित्रों को देखना, पढ़ना और उनके सामने लिखे वाक्यों को समझना है। चित्रों को देखिए और समझिए। यहाँ आपको एक चित्र दिया गया है और उसके सामने दो वाक्य दिए गए हैं। पहला वाक्य है, अतुल रोगियों का इलाज करता है। दूसरा वाक्य है, अतुल डॉक्टर है। तो बच्चों, पहले वाक्य में बताया गया है कि अतुल रोगियों का इलाज करता है और दूसरे वाक्य में रोगियों का इलाज करता है के स्थान पर एक शब्द का प्रयोग किया गया है, जो है डॉक्टर। अतुल डॉक्टर है। अतुल रोगियों का इलाज करता है और अतुल डॉक्टर है। तो हमने दूसरे वाले वाक्य में को इतना लंबा ना बोलकर छोटे शब्द में बोल दिया कि अतुल डॉक्टर है। दूसरा चित्र है एक व्यक्ति का और उसके सामने दो वाक्य दिए गए हैं। पहला वाक्य है, सोहन खेती करने वाला व्यक्ति है। दूसरा वाक्य है, सोहन किसान है। पहले वाक्य के देखिए बच्चों, कितना लंबा लग रहा है देखने में, सोहन खेती करने वाला व्यक्ति है। लेकिन उसी बात को दूसरे वाक्य में इतना लंबा ना बोलकर छोटा कर दिया गया है, सोहन किसान है। खेती करने वाला व्यक्ति के स्थान पर एक शब्द का इस्तेमाल किया गया है जो है किसान। सोहन खेती करने वाला व्यक्ति है के स्थान पर दूसरे वाक्य में क्या लिखा है? सोहन किसान है। सोहन किसान है।
अगला चित्र जो आपको दिया गया है, वो एक लड़की का है और उसके सामने दो वाक्य लिखे हैं। पहला वाक्य है, मीरा गाना गाने वाली लड़की है। मीरा गाना गाने वाली लड़की है। दूसरा वाक्य है, मीरा गायिका है। पहले वाक्य में लिखा है, गाना गाने वाली लड़की है। मीरा गाना गाने वाली लड़की है। दूसरे वाक्य में गाना गाने वाली लड़की के स्थान पर एक शब्द का इस्तेमाल किया गया है, वो है गायिका। मीरा गायिका है। मीरा गाना गाने वाली लड़की के स्थान पर दूसरे वाक्य में प्रयोग किया गया है, मीरा गायिका है। पहला वाक्य देखने में काफ़ी लंबा लग रहा है, लेकिन उसी बात को हमने एक शब्द में कह दिया कि मीरा गायिका है। इससे वाक्य सुंदर भी हो गया, सरल भी हो गया और छोटा भी हो गया। अगला चित्र दिया गया है एक व्यक्ति का और उस चित्र के सामने दो वाक्य दिए गए हैं। पहला वाक्य है, दिनेश विद्यालय में पढ़ाता है। दिनेश विद्यालय में पढ़ाता है। दूसरे वाक्य में लिखा है, दिनेश अध्यापक है। पहले वाक्य में दिनेश के बाद लिखा है, स्कूल में पढ़ाता है। उसी बात को दूसरे वाक्य में एक शब्द में कहा गया है, अध्यापक। स्कूल में पढ़ाने, पढ़ाता है के स्थान पर अध्यापक का प्रयोग किया गया है। तो पढ़ाने वाला जो होता है वो अध्यापक होता है। विद्यालय में पढ़ाने वाला अध्यापक होता है। तो स्कूल में पढ़ाता है के स्थान पर अध्यापक का प्रयोग किया गया है। तो देखा बच्चों आपने, इस तरह से हम वाक्यांश के लिए एक शब्द का प्रयोग करते हैं। हम अपनी भाषा को सरल और छोटा बनाने के लिए इसका प्रयोग करते हैं।
आइए इसके कुछ और उदाहरण देखेंगे। नीचे लिखे वाक्यांश तथा उनके लिए प्रयुक्त होने वाले एक शब्द भी दिए गए हैं। इन्हें ध्यानपूर्वक पढ़िए और समझिए। वाक्यांश एक शब्द। नंबर वन, जो प्रतिदिन होता है, उसके लिए एक शब्द का प्रयोग करेंगे, दैनिक। नंबर टू, जो सप्ताह में एक बार होता है, साप्ताहिक। नंबर थ्री, जो महीने में एक बार होता है, एक शब्द मासिक। नंबर फोर, जो वर्ष में एक बार होता है, एक शब्द वार्षिक। नंबर फाइव, जो लकड़ी का काम करता हो, एक शब्द बढ़ई। नंबर सिक्स, जो लोहे का काम करता हो, एक शब्द लुहार। नंबर सेवन, जो मूर्ति बनाता हो, एक शब्द मूर्तिकार। नंबर एट, जो सेना में कार्य करता हो, एक शब्द सैनिक। नंबर नाइन, जो शिक्षा देता हो, एक शब्द शिक्षक। नंबर टेन, विद्या प्राप्त करने वाला, एक शब्द विद्यार्थी। नंबर इलेवन, जहाँ पुस्तकें रखी जाती हैं, एक शब्द पुस्तकालय। ट्वेल्व, जो मांस खाता हो, एक शब्द मांसाहारी। नंबर थर्टीन, जो फल सब्जी खाता हो, एक शब्द शाकाहारी। नंबर फोर्टीन, जो मिठाइयाँ बनाता है, एक शब्द हलवाई। नंबर फिफ्टीन, जो नीचे लिखा गया हो, एक शब्द निम्नलिखित। नंबर सिक्सटीन, शहर में रहने वाला, एक शब्द शहरी।
नंबर सेवनटीन, जो बहुत परिश्रम करे, एक शब्द परिश्रमी। नंबर एटीन, जो चित्र बनाता हो, एक शब्द चित्रकार। नंबर नाइनटीन, जल में रहने वाला, एक शब्द जलचर। ट्वेंटी, थल पर विचरण करने वाला, एक शब्द थलचर। तो देखा बच्चों आपने किस तरह से हम अनेक शब्दों के लिए एक शब्द का प्रयोग करते हैं। मैं उम्मीद करती हूँ कि ये पाठ आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। इस पाठ को आपको दोबारा से पढ़ना है और इस पाठ के अभ्यास कार्य को हम इस वीडियो के अगले भाग में करेंगे। धन्यवाद।